हे गाइस तो अगर आपके पास कोई भी Samsung Galaxy device है तो अपने फ़ोन में ये तीन सेटिंग को अभी चेंज कर लेना। तो सबसे पहला चेंज आपको आपके फ़ोन की गैलरी के अंदर करना है। अगर आप अपने फ़ोन से वीडियोस देखते हो तो आपने देखा होगा कि वीडियोस के ऊपर टैप करने के बाद अगर आपको फॉरवर्ड या फिर बैकवर्ड करना है उस वीडियो को, देन उसके ऊपर टैप करना है एंड इसके बाद आप ये काम कर पाओगे। तो इसके लिए एक बहुत ही अच्छा सेटिंग है जिससे आपको चेंज करना है। तो इसके लिए आपको सिंपली गैलरी के एकदम बाहर आ जाना है, यहाँ पे थ्री लाइन्स पे टैप करके settings के अंदर चले जाना है। एकदम नीचे आपको अबाउट गैलरी दिखेगा, इसके ऊपर टैप करना है और ये जो गैलरी वर्जन्स लिखा हुआ है इसके ऊपर आपको मल्टीपल टाइम्स इस तरह से टैप करना है। कुछ टाइम टैप करने के बाद आपको एक नया ऑप्शन देखने को मिलेगा। जैसे ही आप वहां से बाहर आओगे गैलरी लैब्स करके, इसके ऊपर आपको टैप करना है और एक आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा video player mode on film strip, इसके ऊपर टैप करना है एंड एकदम नीचे वाला जो ये आपको ऑप्शन दिखेगा लीगेसी वीडियो सीक बार, इसे आपको सिंपली सेट करके ओके कर देना है। अब आपको अपने फोन का जो गैलरी है उसे क्लोज कर देना है। नेक्स्ट जैसे ही आप गैलरी को ओपन करोगे एंड आपके फोन में से कोई भी वीडियो को प्ले करोगे तो आपके सामने इस तरीके का बार दिखेगा। यहां से ही आप उस वीडियो को फॉरवर्ड या फिर बैकवर्ड कर पाओगे। नाउ नेक्स्ट सेटिंग की तरफ चलते हैं। तो अगर आप अपने फोन की एक ही टाइप की वॉलपेपर से बोर हो चुके हो तो अभी आपको मजा आने वाला है, क्योंकि लॉक स्क्रीन में आप जितनी बार डबल टैप करोगे lock screen wallpaper automatically change होगा। तो इसके लिए सिंपली आपको आपके फोन की गैलरी को ओपन करना है एंड यहाँ से आप मल्टीपल वॉलपेपर को सबसे पहले तो सिलेक्ट कर लो, अदरवाइज आप अपने वॉलपेपर का एक फोल्डर भी बना के रख सकते हो। फिलहाल मैं अभी कुछ वॉलपेपर को अपने गैलरी से सिलेक्ट कर लेता हूँ। नाउ सिलेक्ट कर लेने के बाद इस मोर वाले बटन के ऊपर टैप करना है एंड सेट एज वॉलपेपर के ऊपर कर लेना है, फिर डन एंड बस आपका काम हो गया। अभी आप लॉक स्क्रीन में जितनी बार डबल टैप करोगे आपका फोन का जो वॉलपेपर है वो ऑटोमेटिकली चेंज होता रहेगा इस तरह से। और बाय द वे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको मेरे एक्स या फिर Twitter अकाउंट का लिंक दे दूंगा, जहां पे जाके आप काफी सारे वॉलपेपर्स को डाउनलोड कर सकते हो। जो भी मुझे अच्छा लगता है मैं वहां पे शेयर कर देता हूँ और आपके पास भी अगर कोई अच्छा सा वॉलपेपर है तो आप वहां पे मुझे शेयर कर सकते हो। ऑलराइट गाइज, जो नेक्स्ट या फिर आखिरी फीचर है जिसे आपको आपकी Samsung Galaxy device में चेंज करना है, इसके लिए आपको जाना होगा आपके फोन की settings में। देन स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको जाना होगा डिवाइस केयर में, देन आपको जाना होगा मेमोरी में। यहाँ पे थोड़ा सा चेकिंग होने में समय लगेगा एंड एकदम स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखेगा रैम प्लस, इसके ऊपर टैप करना है। इनकेस अगर आपके फोन में ये फीचर ऑन है तो ये एक यूजलेस फीचर है, किसी काम का नहीं है। ऊपर से इस फीचर को एनेबल करके आपके फोन का जो इंटरनल स्टोरेज है उसे आप खराब कर रहे हो। और ये फीचर कैसे काम करता है मैंने काफी समय पहले एक वीडियो बनाया हुआ है, आई बटन में वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक आप जाके देख सकते हो। तो सिंपली इसे ऑफ करने के बाद अपने फोन को एक बार रिस्टार्ट कर देना है। और इस फीचर को आप तभी यूज करो अगर आप एक एकदम बजट सेगमेंट का कोई भी Samsung का स्मार्टफोन इस्तेमाल करते हो एंड बार बार अगर आपका फोन हैंग करता है या फिर लैग करता है, उस टाइम पे आप इस फीचर को एनेबल करके रख सकते हो। अदरवाइज अगर आप एक एस सीरीज का या फिर ए सीरीज के स्मार्टफोन इस्तेमाल कर रहे हो तो इस फीचर को अभी अपने फोन से ऑफ कर दो।
तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसी बात पे वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना।
बाकी samsung के रिलेटेड मैं और भी काफ़ी सारे वीडियोस बना चुका हूं, जिसका लिंक ऊपर आप लोगों को आई बटन में एंड वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उन सारे वीडियोस को भी आप एक बार जाके चेकआउट कर लेना। बाकी ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ साथ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना और कोई भी एक कमेंट कर देना, इससे वीडियो का जो एंगेजमेंट है वो इंक्रीज होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you.